हम बोले हैं है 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 जो जाएंगे कामरा मेरा इदर आएगा हम इदर लगाएंगे किसी किसे मैं बड़े अफसोस के साथ जलालपूर के उस शहर में आज अर्दू के मसूर शायर और नाजी जनाब अनौर जलालपूरी साहब का इंतिकाल हुआ मैं इस वक्त उनके घर के सामने खड़ा हुआ हुआ और जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे कि यहां पे तमाम सोगवारों का मजमा है कि अनौर सामने कहा था कि मेरी बस्ती के लोगो अब ना रोको रास्ता मेरा मैं खुद को छोड़के जाता हूँ देखो हुसला मेरा आई आई एमाइसी के साथ मैं उनके दर्वाजे के सामने खड़ा हूँ यहां पे सोगवारों का मजमा है कामरा मैं अबास के साथ चंदों लोगों से गुपतगू करवा रहा हूँ कि फिर उनके बारे में तासुलात की जानकारी ले रहे हैं कि क्या कहने हैं आई एमाश्र अनौ जलादपुरी साब एक ऐसे इंसान थे जनको आज सारी दुनिया उनके गम मुझना होके रो रही है उन्हों ने खुर्दू एदब के लिए सारी खिद्मात अपने अंजाम दी और उन्हों ने जलादपूर में бच्चों की तालीम के लिए लड़कों की तालीम के लिए एक मिर्दा गालिप की जो निउडाली थी 1979 में आज वो एक इंटर कालिज की हैश्शत में है और उसमें तमाम बच्चे और बच्चीयां जो है वो तालीम हासल कर रही है बहुत से हिंदू बच्चे भी जो है उर्दू की तालीम जो है हासल कर रही है ये उनकी बहुत बड़ी खिद्मत थी उर्दु अदब के लिए और ये जो है पूरा हिंदुस्तान ही नहीं बुरी दुनिया के लोग आज उनके गम में वो शरीख हैं जलालपूर में जलालपूर के लोग जो है किस तरह से उनके गम में शरीफ हैं इसको बियान नहीं किया जा सकता है मैं और ज्धा क्या कहूं मैं सिर्फ अल्लह चाला से इस दूआ करता हूँ कि अल्लह दूआ उनकी रुख को जनन नसीब करे और घर के सारे लोगों को खास करके उनकी मुधा, अहलिया को उनके बच्चों को सबर जमीर अता फरमाएं उनके सारे जो अजीज अकारिब हैं सब को सबर जमीर अता फरमाएं और अल्लह ताला उनको जननत नसीब फरमाएं आमीन हजारों साल नर्गिस अबनी बेनूरी पैरोती है बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावार पैदा आईए आप लोगों को मैं इसी के साथ उनका ज़स्देखागी भी आप लोग देख सकते हैं बड़ी मुश्किल से होता है जर्फे में हमें अदुस्तान की एक हृओं से कहना चाहındaki मेरे वालेट के हाग में हरु है कर दो किमेरे मेरे दुनिया क में दौजा करें वहरी में कि मेरे में के हम और शिरित के हृद्रे सब्सक्etzen हमेशा पुरे इंसानियत के लिए उसकी फला के लिए काम किया है इंसानियत को जोड़ने के लिए हमेशा महबत और अमन का पैगाम दिया है कभी नफरत की कोई बात नहीं कही है और नफरत से दूर रहने के लिए दूसरों की मदद करने के लिए हमें सब तबलीग करते रहे अपनी शायरी के जरीए भी और अपने दूगर दीगर काम के जरीए भी बस महुत बहुत शुगिया आईए हम आगे की तरह बढ़ते हैं फिर जैसा कि भी आप देख रहते हैं हम उनके फरजन जांसार साब से बात कर रहे थे हैं यहां पे हजारों सोगारों का बजमा अनवर साब के सबसे छोड़े साब जादे सबरों रखिए और अरदिगार ये शायकार साब हैं हम इंसे भी कुछ गुफटगों करवा रहे हैं आपकी आप क्या कहना चाहेंगे मेरे पास तो अलफाज भी नहीं है मैं कुछ कह सको इस वक्त अबने वाली साब के लिए अब दिन्वाई सामास आपके तो मेरे पास अलफाज नहीं कि मैं जैसे कि आप समझ सकते हैं कि वाकी हराद्बी हर कोई उनके गंबे सोवार है एक अर्सा नरिंदो इंटर कालिज में उस्ताद की हैसियत से भी रहे है और ये मिर्जा गालिव इंटर कालिज के बनियाद कुछारों पर भी होते हैं यह हमारे दरम्यान मानिय श्री जनाब राकिस पंड़र साम यह बल़े लखे सबसे यह सबसे बले लोके जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे साथ हमारे दर्मियान जनाब मौलाना मेधियसन साथ बही है और जाजी कमरायास साथ भी है जो खुद भी गजल लिखते हैं अपने वाली साथ की तरह एक अठी गजल इनकी शायब भी होती हैं तरहिकी हम आप कुछ कहना चाहेंगे हम आपके गम में बराबर के शरीक है बस हमारा गम तो बहुत बड़ा है लेकिन लोगों की महबतों से इतना होसला मिला है कि उसको बरदास करने की अल्ला ताला हमको पुगत दे रहा है बस मैं और क्या कह सकता हूँ आप सभी लोग इस गम में शामिल हैं आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया मैं अनुवर साब की प्रती अप्रिश्रा धंजली अठपित करता हूँ और एक ऐसी शक्सियत हमारे बीच से चली गई जिसके नाम से ही जलालपूर जाना जाता था अगर लोग बाहर कहीं भी रहते थे अगर लोग पूछते थे आप कहा से सांसλιद हैं जहां तक अनुवर साब का तालुक है उर्दु अड़क के हوالे से साहित के हوالे से सारी दुन्या में एजाने जाते हैं और हम लों के करीबी अजीजों में से हैं और काफी तकलीफ है काफी अफसोस है हम जी नहीं फिल की पूरा हिंदुस्तान अफसोस कर रहा है लेकिन एक चीज़ सोच करके हम लोग कि अनुवर साहब एक ऐसी सक्सियत थे कि जलालपूर में आज तक कोई इसा पैदा में हुआ जिसने पूरे जलालपूर को पूरी दुन्या से जोड़ा एक सेर के जरीय से मैं अपनी सिद्धांजली दे रहा हूँ हूँ अनुवर साहब को कि नाम मेरा जहां तक पहुचा साथ पहुचा इस दयार का नाम सुक्रिया हम अनुवर जलालपूरी साहब के सिलसले में क्या कहें लफजें तलाश करने पर दिमन लो रही है मुक्तसर ये कि हजारों साल नर्गिस अपनी बेनुवरी पर रहती है बड़ी मुश्किल से होता है चनल में दीदावर पैदा अनुवर जलालपूरी बहुचित नाजल बहुचित शायर बहुचित अबीब के मिन फरीद खुसूसियत रखते थे इसके लाओ जो मैंने महसूस किया मुक्तलिफ मुलाकाते में तो वो वतन से बड़ी सच्ची महबत करते थे और हमारे आखरी मभी के जो इर्शाद है हुबलवतन मिनल इमान वतन की महबत आधा इमान है तो वो वतन से बहत महबत करते थे और वतन से महबत यह नहीं कि सिर्फ मुसल्मानों से महबत हो बलकि इस धरती पर बसने वाले जितने भी शिया सुनी हिंदू थे सबसे वो इंतहाई महबत करते थे उनका सानय इर्तिहाल एक नाकाबल तलाफी नुखसान है मैं तमाम अहल जलालपूर को अहल अदब को ताजियत पेश करते हुए खारता वक्त उनके अहल खाना को ताजियत पेश करता हूँ और ये दुआ करता हूँ कि आल्लाफ उनके दर्जाद को बहुत बलंद करे ये हमारे दर्मियार मानली मंतरी राम मुर्तिवर्मा साहबे आज हम लोग अनुवर जलालपूरी साहब जिन्होंने जलालपूर की मिट्टी से जन में लेकर पूरी दुनिया में जलालपूर, अम्रिटकर नगर आस पास के जिले के लोगों की सान बढ़ाने का काम नहुन किया आज उनका हिंदिकाल हुआ है, हम सभी लोग उनको यहां सलाम करने के लिए आए हैं आप से मुलागात करवा रहे हैं जराप दागर सर्दार साहब की आप मौस से बचने की एक तर्कीब है, दूसरों के जहन में जिन्दा रहें यारब तुझे अनवर को भी देना होतों आखें, हर एक के दुखदर्द में रोने के लिए दे अनवर जलाल पूरी महतरम साह हमारे उस्ताद थे, बहुती अच्छे शायर, उर्दू जबान के इतने अच्छे नाजिम, बहुती मुश्किल से मिलते हैं हम चाहेंगे कि उनकी याद में अनवर जलाल पूरी मेमोरियल फाउंडेशन की अस्थापना की जाए, शुक्रीए